पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि क्रॉस वाइंडिंग क्या होता है। उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो आप जा कर के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या तो नीचे इसके बाद वा, इसके पहले वाला वीडियो है, आप जा कर के देख सकते हैं क्रॉस वाइंडिंग क्या होता है। और उसी को कुछ लोग ओपन वाइंडिंग कहते हैं। तो ओपन वाइंडिंग और क्रॉस वाइंडिंग में क्या डिफरेंस होता है, आज कंप्लीट इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। तो उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो क्रॉस वाइंडिंग क्या होता है आप जा कर के सीख लीजिए। उसी को ओपन वाइंडिंग भी कहते हैं। अब ओपन वाइंडिंग क्रॉस वाइंडिंग जो दोनों एक ही होता है। कुछ लोग ओपन वाइंडिंग कहते हैं, जो टेक्निकल लैंग्वेज है उसे ओपन वाइंडिंग कहते हैं, लेकिन हमारे कुछ लोग क्रॉस वाइंडिंग भी कहते हैं, दोनों एक ही होता है। तो उस वीडियो में हमने सीखा था कि चेक कैसे करते हैं कि क्रॉस वाइंडिंग क्या है। उस वीडियो में हमने सीखा था कि क्रॉस वाइंडिंग कैसे चेक करते हैं, कैसे पता चलता है कि क्रॉस वाइंडिंग हो चुका है, कंप्रेसर नहीं चलेगा। जब क्रॉस वाइंडिंग हो जाता है तो कंप्रेसर नहीं चलता है, इसको ध्यान में रखिए। कभी भी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट होगा तो एमसीबी ट्रिप हो जाएगी, यानी कि दोनों वाइंडिंग शॉर्ट हो जाती हैं। कौन-कौन सी, रनिंग और कॉमन, यानी कि न्यूट्रल और लाइन जो कंप्रेसर में सप्लाई जाता है वो शॉर्ट हो जाता है दोनों, दोनों वाइंडिंग, इसलिए वो उसी को क्रॉस कहते हैं। अब ये क्रॉस वाइंडिंग होता क्यों है, इसको भी समझ लीजिए। कौन-कौन से रीजन की वजह से क्रॉस वाइंडिंग हो जाता है कंप्रेसर में। कंप्रेसर हो या फिर मोटर हो या फिर वाटर वाला मोटर हो, कोई भी जिसमें वाइंडिंग होता है वो सारे एक जैसे ही क्रॉस वाइंडिंग होते हैं, ओपन वाइंडिंग होते हैं। सबका रीजन एक ही होता है। क्या रीजन होता है इसको भी समझ लीजिए। तो देखिए, कभी भी कंप्रेसर ओवरहीट होता है, कंप्रेसर ओवरलोड होता है, कंप्रेसर कैपेसिटर वीक होता है, तो इस वजह से कंप्रेसर का ओपन वाइंडिंग हो जाता है, वाइंडिंग उसका क्रॉस हो जाता है। सबको एक एक करके मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि आखिर ऐसा क्यों होता है। जैसे कि कंप्रेसर ओवरहीट हो रहा है। अब कंप्रेसर ओवरहीट होने के कई रीज़न हो सकते हैं, इसके ऊपर मैं काफ़ी डिटेल्स में वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो को देख लीजिए और सीख लीजिए कि कंप्रेसर ओवरहीट होने के क्या-क्या रीज़न होते हैं। अब देखिए, कैपेसिटर वीक है, उसकी वजह से कंप्रेसर ओवरहीट होता है। क्यों? कंप्रेसर का रनिंग, जो रनिंग कैपेसिटर होता है, कंप्रेसर को रन नहीं करवा पाता है क्योंकि उसकी कैपेसिटी वीक हो जाती है। जब कंप्रेसर अपनी फुल स्पीड पर रन नहीं कर पाएगा और रेफ्रिजरेंट को पास नहीं कर पाएगा अच्छे से, साइकिल नहीं कर पाएगा, तो होगा क्या कि कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ता है। और लोड कहाँ पे पड़ता है पता है? कंप्रेसर के वाइंडिंग के अंदर लोड पड़ता है। जहाँ पे वाइंडिंग होता है, रोटर स्टेटर उसका होता है ना, वो चलने में थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, इसकी वजह से वहाँ से हीटअप जनरेट होता है, वहाँ से हीटअप निकलता है, तो वही हीटअप आकर के बॉडी में, पूरे कंप्रेसर के बॉडी में हीटअप होता है। और हीटअप होते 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 कभी-कभी ऐसा होता है कि ओवरलोड, जो उसमें ओवरलोड लगा होता है वो ट्रिप नहीं कर पाता है, और ट्रिप करता भी है लेकिन जब ओवरलोड बहुत ज़्यादा लोड हो जाता है तो, तो ट्रिप करता है। लेकिन अगर ज़रूरत से ज़्यादा कंप्रेसर बार बार ओवरहीट हो रहा है, बार बार हीट हो रहा है, बार बार हीट हो रहा है, तो वहाँ पर क्या होगा कि वाइंडिंग के ऊपर ना वो, वो पेंट चिपका होता है, पेंट लगा होता है, जैसे येलो कलर का। कभी भी वाइंडिंग आप देखिए तो उस पर येलो कलर का उसमें कोटिंग चढ़ा होता है, तो क्या होता है कि वो जल जाता है। उसके ऊपर जो पेंट होता है ना, पेंट वही उसका कवर होता है ताकि वाइंडिंग शॉर्ट ना होने पाए। वही जो होता है येलो कलर का वो जल जाता है। जलने के बाद क्या होता है कि, कि वाइंडिंग कहीं ना कहीं टच होने लगता है। जो रनिंग, जो कॉमन और जो हमारा न्यूट्रल और लाइन सप्लाई जो कंप्रेसर में जा रहा है वो कहीं ना कहीं शॉर्ट होने लगता है आपस में। अगर एक बार वाइंडिंग कहीं ना कहीं आपस में शॉर्ट हो गया या फिर बॉडी में कहीं टच हो गया तो फिर समझ जाइए कि वो कंप्रेसर नहीं चलेगा, कभी भी नहीं चलेगा। जब भी कंप्रेसर ओवर हीट होता है, ओवरलोड होता है, कंप्रे और सिस्टम में रेफ्रिजरेंट ज़्यादा होता है, तो यही सब रीज़न होते हैं। यानी कि कंप्रेसर सब मिलाकर मैं शॉर्टकट में एक ही बताऊं कि कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ता है तभी तभी कंप्रेसर का जो वाइंडिंग है वो ओपन हो जाता है, कंप्रेसर क्रॉस वाइंडिंग हो जाता है, उसी को कहते हैं। और यही रीज़न होता है। कभी भी कंप्रेसर ओवरलोड हो रहा है तो समझ जाइए कि एक ना एक दिन एक कंप्रेसर ख़राब हो जाएगा, अगर ओवरलोड होकर के ट्रिप हो रहा है तो यही रीज़न होता है। तो ये छोटा सा वीडियो था, छोटी सी जानकारी थी। अब कंप्रेसर ओवरहीट क्यों होता है, क्या-क्या रीज़न होते हैं, इसमें मैं थोड़ा सा बता दूं। कैपेसिटर वीक होता है तो भी कंप्रेसर ओवरहीट होता है। कैपिलरी चोक होती है यानी कि सिस्टम में चोकिंग होता है तो भी कंप्रेसर ओवरहीट होता है, क्योंकि रेफ्रिजरेंट को जब रन नहीं कर पाएगा तो, तो जाहिर सी बात है कि कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ेगा और कंप्रेसर ओवरहीट होगा। तो ये तो हो गया कैपिलरी। और हो गया फ़ैन मोटर अगर स्लो चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है तो भी कंप्रेसर ओवरहीट होता है। ये सारे रीज़न होते हैं। इंडोर में अगर ब्लॉकिंग है, इंडोर, इंडोर का जो ब्लोअर नहीं चल रहा है तो भी कंप्रेसर के ऊपर लोड आता है। तो ये सब रीज़न है। अब काफ़ी डिटेल्स में मैं इसमें नहीं बताऊंगा, इससे पहले वीडियो बना चुका हूं डिटेल्स में, उसे जा कर के देख लीजिए और सीख लीजिए। तो छोटा सा वीडियो था, छोटी सी जानकारी थी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।